नमस्कार दोस्तों, सभी ज्ञान केंद्रों का इस वीडियो में एक बार फिर से स्वागत है। आज जो मैं आपके लिए अहम जानकारी लेकर के आया हूँ वो है जो ITGK address change policy या रूल्स हैं, जिसमें कुछ अहम परिवर्तन किए गए हैं rkcl के द्वारा, उसकी जानकारी देने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। दोस्तों, ये अक्टूबर 2018 से ये पॉलिसी लागू हो गई है और जो ओरिजिनल rkcl की पॉलिसी है जो इंग्लिश में है, उसका मैंने हिंदी में ट्रांसलेट करके इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है। इसको किसी भी तरीके से अंतिम ना माना जाए। rkcl के अंदर जो document उपलब्ध है उसे ही अंतिम प्रक्रिया के लिए आप उसको सही माने। तो आइए देखते हैं। इससे पहले कि मैं आपको पूरा प्रोसेस और इस पॉलिसी के बारे में जानकारी दूं, मेरा ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये जानकारियां और सूचनाएं उपयोगी लगे तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन जो है उसे ज़रूर दबाएं तथा लाइक करें। इस वीडियो चैनल के माध्यम से मैं आपको सभी उपयोगी और सही जानकारियां प्रभावीपूर्ण तरीके से वह सरल भाषा में पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये पसंद आएगा। तो इससे पहले कि मैं आपको नए नियमों की जानकारी दूं, मैं आपको बताना चाहूँगा कि पहले जो पुराने नियम चले आ रहे थे उसके अंतर्गत ITGK अपना पता परिवर्तन करके शहरी से ग्रामीण क्षेत्र में जा सकता था, यानी अर्बन से रूरल जो जाना था पूरी तरीके से अलाउ था। परंतु अगर कोई ज्ञान केंद्र ग्रामीण एरिया से शहरी में आना चाहता था तो सामान्यतः उसके आवेदन अप्रूव नहीं किए जाते थे। उसके अलावा एक जो बड़ी रिस्ट्रिक्शन वो थी कि ITGK अपना पता परिवर्तन करके केवल उसी तहसील व जिले में रह सकता था जिसके अंदर उसका पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन हुआ है। एक समय पर यह आवेदन प्रक्रिया ऑफलाइन थी और हार्ड कॉपी पर थी, उसके पश्चात में आपका माई rkcl पे इसको ऑनलाइन कर दिया गया है, परंतु अहम document जो है वो अभी भी आपको सबमिट करने पड़ते हैं। तो ये पुराने नियमों की बात थी। आइए नया नियम देखते हैं। नए नियम जो कि अब ITGK के द्वारा एड्रेस चेंज करने की गाइडलाइन cum पालिसी के नाम से जाना जाएगा, और ये जो रूल है 24-अक्टूबर-2018 से प्रभावी रूप से rkcl द्वारा लागू कर दिया गया है। मैं एक बार फिर से बोलना चाहूँगा कि जो पॉलिसी है उसका मैंने सिर्फ हिंदी ट्रांसलेशन करने का प्रयास किया है। अंतिम रूप से जो पॉलिसी document rkcl.in पर उपलब्ध है उसे ही फाइनल माने। तो इस पॉलिसी में क्या है, एक जो अहम परिवर्तन कर दिया गया है वो है कि ITGK द्वारा रूरल से अर्बन और अर्बन से रूरल दोनों क्षेत्रों के अंदर जाने की परमिशन दे दी गई है। अभी वर्तमान में भी अर्बन से रूरल जाना अलाउड किया था, परंतु रूरल से अर्बन जाना सामान्यतः अप्रूव नहीं किया जाता था, जो अब, अब rkcl द्वारा इसे नियम के अंतर्गत ला दिया गया है और अब रूरल से भी आप अर्बन क्षेत्र के अंदर आ सकते हैं।
अब दूसरी बात है कि कोई भी ITGK किसी भी समय पता परिवर्तन करने हेतु आवेदन दे सकता है, यानी कि अब कोई नंबर ऑफ चांसेस कितने हैं या फिर ऐसा है कि अभी मैंने एक महीने पहले पता परिवर्तन किया तो अब नहीं बदल सकता हूँ, इस प्रकार की कोई लिमिटेशन नहीं रखी है। परंतु पता परिवर्तन करने के लिए आपके पास में एक वैध कारण होना चाहिए, यानी कि वैलिड रीजन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि अपनी मन मर्जी से बार बार पता हम बदल रहे हैं इसमें, और उसको कारण को आप आवेदन करते समय आपको जानकारी देनी होगी। और अगर rkcl के अंदर जो कमेटी है वो अगर चाहेगी तो आपसे उससे संबंधित दस्तावेज की भी मांग कर सकती है। अब इसके बाद में जो दूसरा अहम बात है वो है कि ITGK द्वारा जिला परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, लेकिन कोई भी ITGK केवल अपने जिले में किसी भी स्थान से अन्य स्थान पर पता परिवर्तन कर सकता है। तो दोस्तों इससे ये मतलब है कि अगर आप तहसील भी बदलना चाहते हैं तब भी ITGK अपना तहसील बदल सकता है। नए ITGK address change rules के अंतर्गत, पॉलिसी के अंतर्गत आप एक जिले के अंदर जिसमें आपका पंजीकरण हुआ है उसमें किसी भी तहसील में जा सकते हैं। अब उसके बाद में है कि जब तक rkcl द्वारा अंतिम रूप से अप्रूवल ना मिल जाए तब तक आपके ज्ञान के अंदर कोई स्थान परिवर्तन कर अन्यत्र जाने की अनुमति नहीं है। इसको आप नोट कर लें, अगर कोई भी ITGK rkcl से पता परिवर्तन के अप्रूवल मिलने से पहले ही अगर अपने लोकेशन बदलता है तो rkcl के पास में ये राइट से अधिकार है कि वो आपका आवेदन निरस्त कर सकता है। साथ ही साथ फाइनेंशियल पेनल्टी, ब्लॉकिंग या ITGK को टर्मिनेट भी किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं कि आवेदन को प्रोसेस करने की प्रक्रिया क्या है और उसके बाद में क्या-क्या शर्तें और गाइडलाइन इसमें लागू होती है वो देखिए आप। एक तो यह है कि rkcl में अर्बन और रूरल क्षेत्र दोनों में ITGK का पंजीकरण करने की अलग-अलग फीस है। जैसे देखा जाए तो अभी आप जानते हैं कि नया ITGK जब पंजीकरण होता है तो रूरल क्षेत्र, ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर उसे विशेष रियायत देते हुए फीस कम ली जाती है। अर्बन एरिया के अंदर अभी फीस ज़्यादा है और समय-समय पर इसको भविष्य में बदला भी जा सकता है। हो सकता है आगे जा करके दोनों समान हो जाए या कोई एक बढ़ जाए घट जाए। तो इसके अंतर्गत जब भी आप एड्रेस चेंज करेंगे, अगर अर्बन से रूरल या रूरल से अर्बन जाते हैं तो दोनों क्षेत्रों के जो उस समय फीस लागू होगी उसका डिफरेंस अमाउंट आपको rkcl में जमा करने को कहा जा सकता है। यानी डिफरेंस अमाउंट जो रूरल से अर्बन में जा रहे हैं और अर्बन से रूरल जा रहे हैं तो उस समय जो भी लागू होगी फीस उसके अनुरूप ही आपको डिफरेंस अमाउंट rkcl में जमा करना पड़ सकता है। और इसके अंदर एक चीज़ ये है कि आपको ध्यान रखने वाली बात है कि अगर आप ये सोचें कि आप कोई ऐसे एरिया से दूसरे एरिया में जाना चाहते हैं, जैसे कि अर्बन से रूरल में जाना चाह रहे हैं, तो आपको कोई पैसा रिफंड होगा तो वो नहीं होगा। किसी भी प्रकार की कोई राशि rkcl द्वारा रिफंड नहीं की जाएगी।
अब उसके बाद में वर्तमान में पता परिवर्तन करने के आवेदन की प्रोसेस करने की फीस मात्र हज़ार रुपये ही है, पहले भी ये हज़ार रुपये थी। और जितनी बार भी ज्ञान केंद्र अपना पता परिवर्तन करेगा उसको ये फीस दे करनी होगी। हालांकि ये रिकमेंड किया जाता है कि ITGK जल्दी जल्दी और बार बार इस सुविधा का उपयोग ना करें। आप इस बिंदु को ध्यान से समझ लें, क्योंकि ITGK का पता परिवर्तन करना, क्षेत्र परिवर्तन करना सभी अलग अलग चीज़ें हैं। अब इसके बाद में जो पता परिवर्तन करने हैं तो जितने भी आवेदन प्राप्त होंगे RKCL में वो सब एक कमेटी के जरिए प्रोसेस होंगे। कमेटी को किसी भी आवेदन को बिना किसी कारण बताए स्वीकार करने अथवा रिजेक्ट करने का अंतिम रूप से अधिकार होगा। यानी आपने मात्र अगर एड्रेस चेंज की एप्लीकेशन डाल दी है तो आप ये मान लें कि आपका पता परिवर्तन हो जाएगा, जरूरी नहीं है। कमेटी का निर्णय जो होगा वो से मान्य होगा, सभी केसेज में RKCL का निर्णय ही अंतिम रूप से मान्य होगा। और अगर ये RkCL द्वारा पाया जाता है कि सुविधा का कोई ज्ञान केंद्र दुरुपयोग कर रहा है, चाहे वो जल्दी जल्दी पता करने परिवर्तन करने की बात हो या किसी अन्य कारण से, अगर वो दुरुपयोग कर रहा है तो उसको स्वीकार नहीं करेगा RkCL और उसके खिलाफ IT ज्ञान केंद्र के खिलाफ स्ट्रिक्ट कार्रवाई हो सकती है। कमेटी द्वारा ITGK के खिलाफ आवश्यक कार्रवाई करने के लिए रिकमेंडेशन भी जा सकती है, जिसमें ITGK को या तो ब्लॉक किया जा सकता है या टर्मिनेट भी किया जा सकता है। अब ये पॉलिसी में जो बदलाव है 24-अक्टूबर-2018 से इफेक्टिव हो चुका है, यानी प्रभावी हो चुका है। और इस पॉलिसी के लागू होने तक, यानी इससे पूर्व जो भी केसेस थे, जो भी पूर्व पॉलिसी और कम्युनिकेशन किया गया था वो लागू होगा उस समय पे, यानी 24 अक्टूबर के बाद में अगर आपने आवेदन किया है तो ये आपको लागू हो सकता है। अब ये लास्ट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, किसी भी प्रकार से फिजिकल या ऑफलाइन आवेदन RkCL में स्वीकार नहीं किए जाएंगे। केवल ऐसे आवेदन जिनको RkCL पोर्टल यानी माई RkCL के जरिए सबमिट किया जाएगा उन्हें ही प्रोसेस किया जाएगा। यानी किसी भी प्रकार से आप कोई दस्तावेज RkCL में जमा करने की आवश्यकता नहीं है। माई RkCL पोर्टल पे इसके लिए आवश्यक इंतजाम कर दिए गए हैं और उनके थ्रू ही एड्रेस चेंज एप्लीकेशन जो है आपकी वो सबमिट करनी है आपको।
अगर आपको हमारा ये वीडियो उपयोगी लगा और इसमें जो दी गई जानकारी है वो रुचिकर लगी तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही लाइक का बटन भी दबाएं। आप हमारा ब्लॉग कंप्यूटर शिक्षक डॉट कॉम भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you very much.